ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको ऐसी भाग्यशाली राशियों के बारे में जानकारी दूंगा जो श्रावण मास में बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं और महाकाल भोलेनाथ प्रसन्न होकर के इनकी मनोकामना पूरी करेंगे। ये राशियां बेहद ही लकी रहने वाली हैं। दोस्तों, इस बार श्रावण मास में बहुत बड़े सहयोग बन रहे हैं। ग्रहण की ऐसी स्थिति है जो काफी सालों के बाद में सावन के महीने में ऐसी स्थिति बनी है। कई राशियां तो बेहद ही भाग्यशाली और लकी रहेंगी, कई राशियों को विशेष सावधानी भी रखनी होगी। सावन मास का महीना बड़ा ही पवित्र महीना है। इस सावन के महीने में भोलेनाथ प्रसन्न रहते हैं और अपने भक्तों की मनोकामना पूरी करते हैं। साधारण से उपाय भी इस सावन के महीने में बेहद प्रभाव दिखाते हैं, चमत्कार दिखाते हैं और बड़े बड़े योग बनते हैं। श्रावण मास में प्रतिदिन भगवान शिव जी का अभिषेक किया जाता है। आप नियम बना लीजिए, एक नियम बना लें, चाहे आप गंगा जल से प्रतिदिन अभिषेक करें, चाहे आप दूध से प्रतिदिन अभिषेक करें, लेकिन प्रतिदिन आपको भगवान शिव का अभिषेक करना है। इससे काल सर्प दोष व अनेक प्रकार के दोष दूर हो जाते हैं और हमारी कुंडली में हर प्रकार के अच्छे योग बन जाते हैं। दोस्तों, ग्रहण की जब भी शुभ दृष्टि होती है तो राशियों का परिवर्तन होता है, राशियों का भाग्य बदलता है, किस्मत बदलती है। अक्सर आपने देखा होगा कि बहुत से लोग होते हैं अचानक तरक्की करने लग जाते हैं या उनकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होने लग जाती है। तो ये ग्रहण का खेल होता है, साथ ही होता है उपायन का प्रभाव। तो प्रतिदिन अभिषेक करना है, बेलपत्र शिवलिंग पर अर्पण करने हैं, घी और शहद शिवलिंग पर अर्पण करना है, गन्ने का रस शिवलिंग पर प्रति सोमवार की सोमवार को चढ़ाना है। इस बार सोमवारों पर भी बहुत ही अच्छे योग बन रहे हैं। तो दोस्तों, बहुत ही बढ़िया योग आप एक प्रकार से कह सकते हैं। सबसे पहली है mesh Rashi, जो सावन के महीने में बहुत ही अच्छी और लकी रहने वाली है। इन राशि वालों को विशेष लाभ मिलेगा। आपके ऊपर कोई नजर दोष है, किसी भी प्रकार की हाय है या कोई भी परेशानी है, ग्रहण की अशुभ दृष्टि आपके ऊपर या किसी की कुदृष्टि आपके ऊपर, तो वो सारी दृष्टियां दूर हो जाएंगी। आपको धन का लाभ, संतान का लाभ व परिवार में खुशी का माहौल रहेगा। बहुत ही अच्छा योग है। दूसरी है vrashabh rashi, जो इस महीने में बहुत ही भाग्यशाली रहने वाली है। vrashabh rashi वालों के कई प्रकार के कार्य संपन्न होंगे। धन प्राप्ति, संतान प्राप्ति व हर प्रकार का सुख और वैभव आपको प्राप्त होगा। दोस्तों, Mithun Rashi का योग भी बहुत ही अच्छा कह सकते हैं आप। ये राशि भी बेहद ही भाग्यशाली और लकी रहेगी। इस राशि वालों को विशेष सफलताएं मिलना शुरू हो जाएंगी। kark rashi, singh rashi, ये दो राशियां भी बेहद ही भाग्यशाली रहने वाली हैं। इनका योग भी बहुत ही अच्छा है। परिवार में कई कार्य संपन्न होंगे, रुके हुए कार्य आपके बनने शुरू हो जाएंगे, मान सम्मान बढ़ेगा और संतान का सुख व परिवार में खुशहाली रहेगी। हर प्रकार का कार्य आपके संपन्न होंगे। अगली जो राशि है वह है तुला राशि, धनु राशि, मकर राशि, कुंभ, मीन राशि, ये राशियां हैं जो श्रावण मास में यानी सावन के महीने में बेहद ही लकी रहने वाली हैं। इन राशि वालों का योग बहुत ही अच्छा है। महाकाल भोलेनाथ प्रसन्न होकर के आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी करेंगे। दोस्तों, सावन के महीने में कुछ ऐसे दिन भी आएंगे जिनमें अगर आप भगवान शिव की पूजा करते हैं तो जल्दी से जल्दी आपकी मनोकामना पूरी हो जाएगी। कुछ ऐसे दिन होते हैं जिनमें उपाय करने का हजार गुना फल प्राप्त होता है। वह जानकारी आपको नेक्स्ट वीडियो में प्राप्त होगी। ओम नमः शिवाय।